Hello friends, welcome to my channel home science. Friends, देखिए आज मैं आपके लिए एक कलर का बहुत ही प्यारा सा पैटर्न लेकर के आई हूँ। इस पैटर्न को आप किसी भी प्रोजेक्ट में बना सकती हैं। gents के sweater में, लेडीज़ के sweater में, koti, kardign, जैकेट, किसी भी प्रोजेक्ट में डिज़ाइन बहुत ही प्यारा सा दिखेगा। और देखिए फ्रेंड्स, इस पैटर्न को बनाने के लिए हमें चाहिए टू के मल्टीपल फंदे, दो के गुणे दो फंदे लेने होंगे। और ये जो हमारा डिज़ाइन है दो सिलाई में ही बनकर के कंप्लीट हो जाता है। टू रो रिपीट पैटर्न है ये। तो फ्रेंड्स, इस पैटर्न को बनाना हम शुरू करते हैं। वीडियो के एंड तक आप हमारे साथ रहिए। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे पैटर्न की जो फर्स्ट रो है राइट साइड से पहली सिलाई सीधी तरफ से शुरू होती है। और देखिए हमने यहाँ पर ट्वेल्व स्टिचेस कॉस्ट ऑन किए हैं, बारह फंदे हमने यहाँ पर लिए हैं। हमारे पैटर्न की जो फर्स्ट रो राइट साइड से साइड वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे और उसके बाद में ये देखिए दो फंदे छोड़ करके यहाँ से इस तरह से एक लूप बनाएंगे और इस फंदे को हम ऐसे ही छोड़ देंगे और उसके बाद में एक फंदा यहाँ से लेंगे और ये जो पीछे वाला फंदा है ना, ये लूप बनाया हुआ है, इसको इस तरह से घुमा लेंगे। इस फंदे को इस सिलाई पर लेकर के आएंगे और इसको हम सीधा फंदा बुनेंगे और ये जो दो फंदे हैं इनको हम इस तरह से सीधा बुनेंगे। दो फंदे के हमारे पास यहाँ पर दो फंदे ही हो जाएंगे। इसके बाद में फिर से दो फंदे छोड़ करके यहाँ से एक लूप बनाएंगे, इस फंदे को छोड़ देंगे और इस तरह से सिलाई पर लेंगे फंदे को और पीछे की तरफ से इस फंदे को इस सिलाई पर करेंगे, इस तरह से घुमा देंगे देखिए, और इस फंदे को इस सिलाई पर लेकर के आएंगे और सीधा बुनेंगे। इन दो फंदों को सामने की तरफ से दोनों फंदे एक साथ लेंगे, दो का एक फंदा बनाएंगे, फिर से दो फंदे छोड़ करके इस तरह से एक लूप बनाएंगे, इस फंदे को यहीं पे छोड़ देंगे और ये फंदा सिलाई पर लेंगे और इस वाले फंदे को पीछे की तरफ से सिलाई पर ले लेंगे। देखिए इस तरह से इसको सीधा बुनेंगे और इन दोनों फंदों को भी हम सीधा बुन लेंगे। फिर से यहाँ पर दो फंदे छोड़ करके एक लूप बनाएंगे और इस फंदे को घुमाएंगे और देखिए इस फंदे को इस सिलाई पर लेकर के आएंगे, सीधा बुन लेंगे, दो फंदे एक साथ लेंगे, फिर दोनों फंदों पर इसी तरह से रिपीट करेंगे। देखिए दो फंदे छोड़ करके ही हमें लेने हैं, दो फंदे छोड़ करके एक लूप बनाएंगे, इस फंदे को यहाँ पर सिलाई पर लेकर के आएंगे और देखिए इस तरह से इसको घुमा लेंगे, इस फंदे को सीधा बुनेंगे और दो फंदे एक साथ लेंगे। फर्स्ट रो राइट साइड से कंप्लीट हो जाती है यहाँ पर पहली सिलाई सीधी तरफ से। सेकंड रो पर आते हैं बैक साइड से, तो यहाँ पर साइड वाला फंदा बिना बुने उतार लेंगे और उसके बाद में सारे फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे।
थर्ड रो पर आते हैं राइट साइड से, तीसरी सिलाई सीधी तरफ़ से। साइड वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे, इसके बाद में एक फंदे को सीधा बुनेंगे। अब देखिए ये दो दो फंदों का डिज़ाइन है ना तो यहाँ पर ये दो फंदे जिस पर हमने डिज़ाइन बनाया था, उसका फंदा हमने यहाँ पर एक ले लिया है। अब देखिए यहाँ पर इसका एक फंदा लेंगे और इस डिज़ाइन से एक फंदा लेंगे। तो इन दोनों फंदों को इस तरह से छोड़ करके एक लूप बनाएँगे और इस फंदे को इस सलाई पर लेकर के आएँगे और ये वाला जो फंदा घुमाया हुआ है ना, इसको हम पीछे की साइड से इस तरह से घुमा लेंगे और इस फंदे को सीधा बुनेंगे। अब यहाँ पर ये दो फंदे एक साथ लेंगे। दो फंदे छोड़ करके यहाँ से एक लूप बनाएँगे। इस फंदे को सामने की तरफ़ से घुमा देंगे। देखिए इस तरह से सिलाई पर लेंगे और इस फंदे को सीधा बुनेंगे। दो फंदे एक साथ लेंगे। फिर ये दो फंदे छोड़ करके यहाँ से एक लूप बनाएँगे। फंदे को घुमा लेंगे। दोनों फंदे एक साथ लेंगे। फिर यहाँ पर देखिए, फिर से वही रिपीट करेंगे। दो फंदे छोड़ करके एक लूप बनाएँगे। इस तरह से देखिए, यहाँ पर आप अगर अंगूठा लगा लेंगे तो ये खिसकेगा नहीं, निकलेगा नहीं। और इस तरह से हम घुमा लेंगे। और ये दो फंदे हैं, दो का एक कर देंगे। देखिए, जब आप यहाँ पर ये लूप बनाए तो थोड़ा सा बड़ा फंदा रखें, ढीला रखें थोड़ा सा, ताकि इसको बनाने में आसानी हो। देखिए, ये तीन सिलाइयाँ हमारी यहाँ पर कंप्लीट हो गई हैं। फोर्थ रो पर आते हैं बैक साइड से, साइड वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे और बाकी के जो फंदे इनको हम उल्टा बुन लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, हमारे पैटर्न की जो चार सिलाइयाँ हैं यहाँ पर कंप्लीट हो जाती हैं और इन्हीं सिलाइयों को आपको रिपीट करते हुए जाना है। देखिए, gents sweater पर ये डिज़ाइन बहुत ही प्यारा सा दिखेगा। पांचवी सिलाई को बिल्कुल पहली सिलाई की तरह बनाएँगे। जहाँ से हमने ये पहली सिलाई शुरू की है ना, बिल्कुल उसी तरह से हमें फिर से यहाँ से शुरुआत करनी है। साइड वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे और यहाँ से शुरुआत करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसे जैसे आपका ये डिज़ाइन बनता जाएगा वैसे ही ये सुंदर दिखेगा। बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन है। इसको आप लाइट कलर के sweater में बनाएँ या फिर डार्क कलर के sweater में बनाएँ, सभी पे सुंदर दिखेगा। तो फ्रेंड्स, मेरा अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि मेरी जो भी नई आने वाली वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।